तो नमस्कार, आप सबका स्वागत है SACH BOLO INDIA में। आज हम लोग तेंदुआ गांव में मौजूद है और यहाँ पर कुछ घटना घटी है, सारा कुछ अभी jbkss के कार्यकर्ता यहाँ पर मौजूद है, वही सारा कुछ बताएंगे क्या कुछ यहाँ पर हुआ।
सभी को जोहार। सबसे पहले आपका न्यूज़ के लिए आज जो हम लोग केंदुआ गांव आए हैं सभी jbkss पूरा जिला कमेटी सरायकेला खरसावां के, और एक पीड़िता है जो उनका रोड में अभी एक्सीडेंट हो गया था, अभी टीएमएच में इलाजरत है, माने पापा थे उनका बेटी थी, तो उनका पापा अभी इलाजरत है टीएमएच में, और उनका एक माने बुरी तरह पैर क्षतिग्रस्त हो गया था, जिनको डॉक्टरों ने उनका पैर को काट दिया गया है, और काट कटा दिया गया था इंजरी ज़्यादा देखते हुए। तो हम लोग आज पीड़िता के घर आए हैं, उनसे बातचीत क्या कुछ कर रहे हैं, इन लोगों ने हम हमें बुलाया है jbkss टीम को, और हम लोग आज बात कर रहे हैं। और हम लोग कोशिश करेंगे कि इन लोगों का जो भी अभी इलाजरत है इनको कोशिश करेंगे उचित मुआवजा और जो इलाज में खर्चा हो वो दिलाने का हम लोग jbkss वार्ता के द्वारा हम लोग कोशिश करेंगे, उनसे वार्ता करने की कोशिश करेंगे।
अच्छा, इस घटना, ये घटना जब हुआ वहाँ पर मौजूद कौन था? वहाँ घटना स्थिति कोई बता सकता है? फिर भी उस घटना कैसे हुआ, को-, वो किधर से बाइक आ रही थी, किधर से कौन रेप तेज रफ्तार गाड़ी आ रहा था, क्या कुछ हुआ?
हाँ, बाइक आ रही थी उधर से आपका जमशेदपुर से आ रही थी इधर गांव केंदुआ गांव तरफ, तो वहीं आपका रंगामटिया जो है ग्राम का थोड़ा सा आगे में, वहीं पर तेज़ रफ्तार से इधर से आ रही थी हाईवा और उन लोग को मार दिया। वहाँ जगह भी कम था, ये कंट्रोल नहीं कर पाया हाईवा वाला, जाके मार दिया। तो पा हाँ पापा पापा का वैसे तो आपका पैर उसको काटना ही पड़ा, कोई उपाय नहीं, पूरा क्षतिग्रस्त हो गया था पैर आपका। इसीलिए डॉक्टर बोला कि जल्दी से जल्दी कहीं भी करवाइए, तो वहीं हम लोग टीएमएच में करवा लिए हैं। अभी इतना कि उन लोग का खर्चा भी हम लोग नहीं उठा पा रहे हैं, हम लोग आर्थिक स्थिति हम लोग का उतना ठीक नहीं है और अचानक हो गया। अभी उधर बहुत हमको लग रहा, अभी तो पूरा नहीं बताया, अभी एडमि एडमिट के दौरान ही बोला था कि कम से कम डेढ़ लाख आप लोग जमा कीजिए, लेकिन अभी तो फ़िलहाल एक जमा किए हैं, धीरे धीरे कोशिश कर रहे हैं इधर। और जो गया था वो लोग कंपनी का ही गाड़ी में वहाँ पहुँचाया था, वो लोग बोला कि अभी और हम पैसा देने नहीं सकेंगे।
अच्छा, अभी यहाँ सर्जन जी भी मौजूद है, वह क्या कुछ बोलते हैं तो सुन लेते हैं।
देखिए, जब से jbkss निकला है, शुरुआत में उसका छात्रों के आंदोलन को लेकर के jbkss जैसे जैसे आगे बढ़ते गया, वैसे वैसे हर मोड़ पे, हर कदम पे इसको इस प्रकार का समस्या को ही निपटारा करने का मौका मिला है। और ये मौका नहीं है, एक प्रकार का जितने भी जो पीड़ित लोग हैं इन पे एक आस लिए बैठे हुए हैं और आस लेकर के ही jbkss के पास लोग आते हैं।
अच्छा, jbkss इनके लिए अभी क्या कुछ मदद करेगी?
देखिए, अभी तक जिस प्रकार से हमें बात बताई गई है, जिस प्रकार से हमें आवेदन दिया गया है, अब इस आवेदन के आलोक में हम लोग अपना जो पैड है, जिला कमेटी की जो पैड है, इस पैड में जो भी वहाँ पे आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा था, अब उनसे हमें समय मांगेंगे, आवेदन डालेंगे, उनको बात रखेंगे। अगर जो भी होगा उस पर एक उचित मुआवजा जो है कंप्लीट ट्रीटमेंट के साथ साथ जो है कोशिश करेंगे पीड़िता को जो है, मैंने क्या बोलेंगे, बहुत कम्प्लीटली जो कुछ भी है, चाहे मुआवजा की बात हो या फिर इलाज की बात हो, इसके अलावा भी जो कुछ भी सुविधाएं होंगी उनको उपलब्ध कराने का पूरा प्रयास jbkss का रहेगा।
अच्छा, ये घटना कितने दिन पहले का है?
ये 18 तारीख की घटना है।
अठारह तारीख की। और इसकी सूचना jbkss को कब मिली?
बाय फ़ोन में आपको उसका दूसरा दिन मिला, बाय फ़ोन में उसका दूसरा दिन मिला और हमारे jbkss टीम इस चीज़ को जैसे ही इसके कानों तक आई, उसके बाद बात करते या एक दूसरे को बात करते हुए बात कर कर के जो है आज उनके घर तक jbkss खुद उसका घर तक आकर के इस घटना, इस पीड़ित परिवार को क्या कुछ हुआ, सारा चीज़ों को बारीकी से देखने समझने उसका परिवार आया हुआ है, पूरा टीम आया हुआ है।
अच्छा, जब ये एक्सीडेंट हुआ तब वो घर आ रहे थे या बाजार जा रहे थे?
नहीं, घर आ रहे थे, घर आ रहे थे गमरिया तरफ से इधर आ रहे थे केंदुआ गाँव।
घर आ रहे। अच्छा, ज- जब भी घर आ रहे थे, अभी उनका इलाज तो हॉस्पिटल में चल रहा है, अभी तो कोई मुआवजा अभी तक कोई नहीं मिला है?
नहीं मिला, वो बहुत लाख कोशिश करके हाथ पैर जोड़ के अभी एक लाख रुपये दिया और बोला, अभी बोला कि और हम नहीं दे पाएंगे। अभी तो फ़ोन करने से रिसीव भी नहीं करता है।
अच्छा, तो ये अभी डेढ़ लाख रुपया हॉस्पिटल तरफ से मांगा गया है, आप जिस तरह कहना है, और आपको एक लाख तक दिया गया है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ, एक लाख तक।
इसके अभी जो पचास हज़ार के अरेंज कौन किया अभी तक?
अभी तक वो धीरे धीरे हम लोग इधर उधर से व्यवस्था कर रहे हैं, हुआ नहीं। उनको बोले कि हम लोग व्यवस्था कर रहे हैं। हम लोग सोच रहे थे कि कम से कम उधर से हम लोग को कुछ सहायता मिलेगा, लेकिन कुछ मिला नहीं, इसीलिए अभी कोशिश कर रहे हैं इधर उधर से।
हम्म। अच्छा, आप भी इसी गांव के व्यक्ति हैं?
जी, हम भी उनका बेटा ही हैं।
क्या क्या कुछ हुआ उनके साथ?
हैं?
क्या कुछ हुआ उनके साथ?
उनका वही एक्सीडेंट हुआ है भाईबा में।
अच्छा, ये कितना दिन पहले की बात है?
तो अठारह तारीख को।
अठारह तारीख को, रात को या दिन को?
शाम को। साढ़े तीन बजे साढ़े तीन बजे।
शाम को, शाम के समय।
सबसे पहले सभी को आपके चैनल के जितने दर्शकों को जोहार है। आज इन पीड़ित परिवार के साथ जो अठारह तारीख को घटना घटी, ऐसे आए दिन उस रोड में घटती है और लीडिंग कंस्ट्रक्शन की जितनी भी गाड़ियाँ हमेशा ते, तेज रफ्तार से उस रोड में चलती है और अक्सर उसके कारण से दुर्घटना होती रहती है। चलिए, दुर्घटना सड़क है, होती रहती है आजकल में, चलिए हो गई, लेकिन आप दुर्घटना आपके वाहन के द्वारा अगर हुई और आप पीड़ित परिवार के साथ खड़े न होकर हाथ उठा दीजिएगा तो इसे में तो कहीं ना कहीं संवैधानिक रूप से और एक मानव जाति का रूप में कतई सही नहीं है, क्योंकि आप एक इंसान है, एक इंसान अगर एक इंसान का दुख में खड़ा नहीं हो पा रहा, आपके पास करोड़ों अरबों रुपया हो सकती है, लेकिन किसी का पैर कट गया और आप हाथ उठा दीजिएगा, ये कतई सही नहीं है। jbkss परिवार पीड़ित परिवार के साथ हर सुख दुख में खड़ी है और आगे भी खड़ी रहेगी और उनको वार्ता के लिए हम नम्र निवेदन करेंगे पूरी निम्रता के साथ कि आप आइए और वार्ता करिए। इस वार्ता में अगर समाधान निकलता है, उनके द्वारा अगर इलाज का सारा खर्चा और एक व्यक्ति का जीवन में पैर का क्या महत्व होता है, उस महत्व के हिसाब से उनके पास जितने भी बाकी जीवन है उसके लिए उनको जो मुआवजा देना होगा वो हम लोग अपने एक मांग रखेंगे। उस मांग पत्र को लेकर अगर उन्हें पूरी तरह पूरी नहीं होती है तो jbkss परिवार आक्रोशित होगा। और और एक खास बात बता देना चाहते हैं, वो जिस जगह पे, जिस क्षेत्र पे घटना घटी है, उस क्षेत्र के लोग और पूरे jbkss परिवार पूरी तरह आक्रोशित है। अगर उचित मुआवजा और हमारी मांगों को पूरी नहीं किया गया तो आगे मतलब आक्रोश के साथ तेज आंदोलन होगा। और अगर नहीं झुकता तो उनके द्वारा हमारे क्षेत्र में जितने भी काम चल रहे हैं, एक तो सर जल जंगल जमीन बचाने के लिए हम लोग प्राणों की आहुति दे रहे हैं और ऊपर से क्रशर, उनका द्वारा एक क्रशर इधर चलता है, उसमें आए दिन आप एक तो चालान में दिन भर चलिए हाईवा चलता है। हमारे यहाँ जल जंगल जमीन पहाड़ पर्वत लूट के ले जाया जा रहा, फिर भी चलिए हमारा लोग कुछ नहीं कहता है। आ, उनके द्वारा हमारे इधर दो तीन कंस्ट्रक्शन में रोड नाला का काम चलता है। आप हमारे क्षेत्र से करोड़ों अरबों रुपया कमा के ले जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन फिर भी उसके बाद अगर हमारे लोगों को आप रोंद कर चल जाइएगा और आप सोचिएगा कि ये लोग कुछ नहीं कर पाएगा, तो ये आपकी सबसे बड़ी फूल है। आज का डेट, आज के समय में जनताओं के बीच में और जनताओं के आस एकमात्र है jbkss परिवार। jbkss परिवार इस पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए हर उस हद तक जा सकता है जब तक इस परिवार को न्याय न मिले। और न्याय के लिए कुछ भी करना पड़े jbkss परिवार हमेशा खड़ी है। और आपके चैनल के माध्यम से कह देना चाहते हैं कि पीड़ित परिवार के साथ आज नहीं, आज से अगर पाँच साल बाद भी किसी प्रकार की कोई ज़रूरत पड़ती है तो jbkss खड़ी है। और आपके चैनल में जितने दर्शक और कहना चाहते हैं, पूरे विधानसभा या पूरे राज्य में कहीं भी इस तरह का घटना अगर न्याय की गुहार लगा रहे हैं तो jbkss परिवार हमेशा की तरह तैयार है। आप बेझिझक होकर jbkss के कोई भी कार्यकर्ता से समर्पित संपर्क कर सकते हैं। आपको आपके न्याय में jbkss हर कदम में खड़ा मिलेगा। जय झारखंड।
क्या कुछ है?
देखिए, आप तो जाने रहे हैं, आज हम लोग का एक पीड़ित परिवार ये लोग आवेदन दिया हम लोग को, खबर किया, मोबाइल से बुलाया, लेकिन जब एक ऐसा परिवार हमेशा जब असुविधा किसी परिवार का पीड़ित होता है, पहले आ जाता है। आज देखने को मिला ये परिवार बहुत गरीब है, <clears throat> इलाज में बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा होने का है। अभी एक लाख रुपया दिया गया, अभी मोटा मोटी डेढ़ लाख का बोला है, उससे भी सिस्टम बहुत ज़्यादा भाग सकता है। पैर का बात है, पैर उसका ज़िंदगी है, पैर नहीं तो आदमी का कुछ नहीं। तो इतना दुख के घड़ी में आज कंस्ट्रक्शन कौन आप चला रहा है, कौन माइन उसको माइनिंग वाइनिंग चला रहा है, ये तो हम नहीं जानते हैं। जिसका हाईवा गाड़ी है उसका इस पीड़ित परिवार के साथ रहना चाहिए, खड़ा होना चाहिए, सब सुख दुख में संवेदनशील होकर उसको ट्रीटमेंट करना चाहिए, प्रॉपर ट्रीटमेंट करना ट्रीटमेंट करना चाहिए, उचित ट्रीटमेंट। लेकिन सुनने को मिल रहा है कि अभी एक लाख से नहीं देगा तो ये तो बहुत बड़ा दुख की बात है, दुर्भाग्य की बात है। इसमें jbkss टीम नहीं, पूरे पूरा गाँव वाला क्षेत्र के लोग इसमें आक्रोशित हो जाएंगे। अगर किसी को पैर में उसको कुचल देगा, यहाँ के लोग यहाँ के क्षेत्र से खनिज संपदा ले ही जा रहा है, करोड़ों रुपये कमा रहा है, वो दुख की बात नहीं है, वो खुशी की बात है। कोई बड़ा आदमी बन रहा है यहाँ का धन, झारखंड का आदमी यहाँ धन लूट करके। लेकिन बात है यह है कि तो आप यहाँ झारखंड के लोगों का भी रोजाना शुरू काम कर देगा, ये तो बात नहीं है। उसको ट्रीटमेंट कराइए, बेहतर ट्रीट, उचित ट्रीटमेंट कराइए, उसको मुआवजा दीजिए। हम लोग उसमें उसको आग्रह करते हैं, और इस तरह का नहीं होगा तो आंदोलन का रूप होगा, उसका काम उम सब बंद होगा, सब तरह से उसका हानि होगा, और आने वाला तो उसके क्षेत्र के लोगों को पूरा आक्रोशित होगा, वो उसका जिम्मेवारी समय होगा।
तो ये सारा कुछ यहाँ पर बताया कि किस तरह से एक पिता और बेटी अपने घर की ओर आ रहे थे और कहीं एक तेज़ रफ्तार गाड़ी आके उनको ठोकती है और वो दोनों गिर जाते हैं और पिता का पैर कहीं ना कहीं गाड़ी के अंदर चल जाता है, उनका पैर पूरी तरह से क्षतिग्रस्त होता है और वो हॉस्पिटल में एडमिट है। और डॉक्टरों का कहना है कि ये पैर अभी आगे और उपयोग में नहीं रहेगा, इनको काट के हटाना ही पड़ेगा, नहीं तो इनका पैर दूसरा नहीं लगवाया, ये मतलब कहीं ना कहीं उनका इलाज नहीं हो पाता वो पैर का। तो ये सारा कुछ बताया यहाँ पर क्या कुछ हुआ और ये बता रहे हैं कि यहाँ ये जो है ये बहुत ही गरीब मतलब घर से आते हैं और अभी उनके खर्चे के लिए बहुत ही पैसा का ज़रूरत होगा और ये सारा कुछ मुआवजा देने का का दिलाने का काम jbkss करेगी और आगे भी जो भी कुछ होगा वो सारा कुछ दिखाएंगे। ऐसे भी और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक comment शेयर कीजिए। धन्यवाद।